हेई चर्डी बडीज पांच तीन एक हो रहे हैं और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि भाया जो हमने Google से इमेज उठाई थी और अपने YouTube वीडियो में लगाई थी उसकी वजह से जो copyright issue आया उन्हें कैसे avoid करें तो normally क्या होता है कि जब हम Google से कोई इमेज ढूंडते हैं तो Google उस पे जो sites है website, web pages उन पे जो images है वो हमें तिखा देता है तो भाया अगर आपने वो images यूज करनी तो जो website है या जो भी है जहांसे आपने वो ठाई है वहां की लोग आपके YouTube वीडियो पे claim कर सकते हैं तो इसे avoid कैसे करें तो simply हमें क्या करना है हमें एक filter लगाना होगा तो चलिए हम पहले प्राउजर खोल लेते हैं और यहां हम जो भी हमारा subject है जिसके हमें फोटो चाहिए उससे लेक लेते हैं So for example plane PLA यह प्लीन लेक लेते हैं भाया यह तो यहां में जब हम जाएंगे तो यहां यह खुल जाएंगे भाया एडिटिंग देखो एडिटिंग देखो एडिटिंग तो यहां देखे यहां एगा Tools आपको Tools पे क्लिक करना है और यहां एगा Usage Rights So Usage Rights पे जब जाएंगे तो आपके पास यह सारे options आएंगे यहां आपको करना है Label for reuse आपको इस पे क्लिक करना है आप इस पे भी कर सकते है Label for use with modification बट आप इसे डाउनलोड करना होगा हलके से चेंज लाने होगा हलके से एडिटिंग करनी होगी तब जाके आप इसे यूज कर पाएंगे But label for use आप जैसी की तैसी यूज कर सकते है मतलब ऐसी वैसी मतलब जैसी है वैसी I'm sorry मेरी थोड़ी हिंदी भी खराब है English की तरह है तो यह देखिए यह आपकी सारी label for use आचुकी है आप इनमे से कोई भी reuse कर सकते हैं और कोई भी strike नहीं आएगी यह तो होगा एक और तरीका एक तरीका है में इसके लाब एक और तरीका है जिससे आप use कर सकते हैं एक site है जिसका नाम है Pixabay या शायद Pixabay जो भी है I'm not at all good at pronunciation So यह as always link in the description अभी copy कर लेते हैं तो यहां देखिए अरह भया क्या खुल दिया तुमने है पीचे जाओ यह यह website खुल जाती है यह आपके पास बहुत सारी images आती है जो बहुत पढ़ी है in my opinion यह देखो यह Okay तो यह हमारा जो subject है वो ता plane तो यह आप plane सर्च कर लेता है enter तो यह देखिए plane के बहुत सारी images आती है plane के साथ यह truck रखके भी में जजा चुकी है तो जो आपको अच्छी लगे उन्हें आप यूज कर सकते हैं यह देखिए जैसे यह बहुत अच्छी मेज है तो यह देखिए खुल चुकी है और यहां देखिए यहां लिखा हुआ है cco creative commons मतलब आप इसे यूज कर सकते हैं बिना किसी strike के आप free download पे क्लिक करिए अपना size लेक कर लिए मैं अभी lowest resolution लेक कर रहा हूं और download पे क्लिक कर दीजे तो यह डाउनलोड हो चुकी है यह से open करके देखते हैं तो लोग आपकी image तयार है और आपकी strike कभी भी नहीं आएगी जब आप यहां से या फिर google का filter लगा की उस करेंगे सो बस enjoy करो यार that's all for today's video यह अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक वाई शस्क्राइब रस्क्राइब कर देना that's all for today पस भागो